बच्चो आशा करती हूँ कि आप लोग स्वस्त और सकुसल होंगे तो बच्चो आज हम हिंदी फर्स्ट में पाठ एक अर्मान नामक कविता का अध्यान करेंगे जिसके लेखक है राम नरेश्ट्र पाठी बच्चो तो सब कविता सुरू करने से पहले इस पाठ के बारे में हम जान लेते हैं इस पाठ में बच्चो कभी ने उन अमर लोगों के बारे में बताया है जिन्होंने देश की सेवा के लिए अपना सर्वस्य निवच्छावर कर दिया तो चलिए बच्चो अब हम इस कविता को प्रारंभ करते हैं है शौक यही अर्मान यही बच्चो शौक का अर्थ होता है इक्छा हम कुछ करकर दिखलाएंगे मरने वाली दुनिया में हम अमरो में नाम लिखाएंगे बच्चो कभी इस पंक्ती के माध्यम से कहना चाहते हैं कि हमारा शौक भी और हमारा अर्मान यह अर्थात इच्छा भी यही है कि हम इस नस्वर संसार में अर्थात इस संसारें बच्चो जो भी आता है जीवित नहीं रहता, अर्थात उसे एक ने एक दिन जाना रहता है परंतु इस नस्वर संसार मित्थे जाने से पहले हमें कुछ ऐसा काम करना चाहिए कि हैं संसार हमें याद रखे अर्थात अमरों में नाम लिखाएंगे अर्थात हमें कुछ संसार में आए हैं तो कुछ ऐसा काम करें कि हैं संसार वाले हमें याद रखें जो लोग गरीब निराश्रित हैं जिन पर न किसी की छाया है हम उनको गले लगाएंगे हम उनको सुखी बनाएंगे कभी इन पंक्तियों के माध्यम से कहते हैं कि जो लोग गरीब हैं और जो लोग निराश्रित हैं निराश्रित अर्थात बच्चों बिना सहारे के अर्था एक सब्द में हम बोले तो अनात हैं जिन पर न किसी की छाया है जिनका कोई भी सहारा नहीं है और ना ही उनकी कोई देखभाल करने वाला है हम उनको गले लगाएंगे हम यहां गले लगाने से अर्थात बच्चों सम्मान देने से है कि हम ऐसे ब्यक्तियों को सम्मान देकर और उन्हें अपने बराबर इस संसार में दर्जा अर्थात इस्थान देंगे और हम उनको सुखी बनाएंगे अर्थात उन्हें हम इस संसार में उप्यूग की जाने वाली सभी सुख सुभिधाय देंगे और उनका जीवन हम सुखी बनाएंगे जो लोग अंधेरे घर में हैं अपनी ही नहीं नजर में हैं हम उनके कोने कोने में उद्यम का दीप जलाएंगे जो लोग अंधेरे घर में हैं यहां बच्चो घर का अर्थात एक मकां से नहीं है यहां अंधेरी घर से अर्थ है अज्ञानता अर्थात जो लोग इस संसार में अज्ञानी है अपनी ही नहीं नजर में है और जिनकी पहचान इस समाज में कुछ भी नहीं है हम उनके कोने कोने में उद्यम का दीब जलाएंगे तो ऐसे व्यक्तियों के मन में हम परिश्रम करने की इक्षा जलाएंगे और उन्हें हम प्रेरित करेंगे कि आप परिश्रम करें और समाज में अपना एक इस्थान बनाएं जो लोग हार कर बैठे हैं उमीद मार कर बैठे हैं हम उनके बुझे दिमागों में फिर से उत्सा जगाएंगे इस पक्ति के माध्यम से कभी कहते हैं कि जो लोग हार कर बैठे हैं वच्चो कुछ ब्यक्ति ऐसे होते हैं कि जो कारी प्राराम कर देते हैं लेकिन हमें सफलता ना मिलने के वज़ासे वो जैसे हमने कुछ कारी प्राराम किया लेकिन हमें सफलता नहीं मिली तो हम उम्मीद मारकर यानि उम्मीद छोड़ देते हैं कि यह कारी कभी भी सफल नहीं हो पाएगा तो कभी कहते हैं कि ऐसे ही व्यक्ति जिन्हों ने अपनी उम्मीद छोड़ दिया है कि अब कुछ भी कारी हमसे नहीं होगा ऐसे ब्यक्तियों के मन में देखो लिखा है हम उनके बुझे दिमागों में अर्थाथ हम ऐसे ब्यक्तियों के मन में फिर से उत्साह जगाएंगे हम ऐसे ब्यक्तियों को उत्साह भरी बाते बताएंगे और उनके मन में उमिद जगाएंगे कि आप फिर से कार्य प्राराम्भ करें तो आप उसमें सफलता प्राप्त करेंगे रोको मत आगे बढ़ने दो आजादी के दीवाने हैं हम मातर भूमी की सेवा में अपना सर्वस्य लगाएंगे बच्चो ये कभीता बच्चो तब की है जब सभी लोग देश के आजादी के लिए प्रयातने कर रहे थे तो देखिए तो उस समय कभी ने लिखा है रोको मत आगे बढ़ने दो आजादी के दीवाने हैं कि बहुत लोग अपना घर, मा, बाप, भाई, बहनों को छोड़ कर देश सेवा के लिए जा रहे थे तो उनको सब लोग रोक रहे थे कि तुम ना जाओ लेकिन उस पर कभी ने कहा है कि ऐसे लोगों को जो लोग आजादी के दिवाने होते हैं जो लोग अपनी मात्र भूमी की सेवा के लिए जाना चाहते हैं उनको मत रोको, उनको जाने दो हम मात्र भूमी के सेवा में अपना सर्वस से लगाएंगे और हम भी उन्ही बीरों की तरह इस मात्र भूमी की सिवा में अपना सर्वस लगा देंगे सर्वस अर्थात बच्चों अपना तन, मन, धन जो भी हमारे पास से हम सब कुछ लगा कर इस देश की सिवा करेंगे हम उन वीरों के बच्चे हैं जो धुन के पक्के सच्चे थे हम उनका मान बढ़ाएंगे हम जग में नाम कमाएंगे और इस पक्ति के माध्य हम सब बच्चों कभी कह रहे हैं कि हम उन वीरों के बच्चे हैं किन कैसे वीरों के बच्चे हैं जो धुन के पक्के सच्चे थे, जो अपने इरादों के पक्के थे, धुन यानि बच्चों इरादा, यानि जो मैने ठान लिया, वो ठान लिया, वो काम हम करके रहेंगे. तो उन विरों के अर्थात, जिन्होंने अपनी देश की आजादी के लिए, सोच लिया था कि हम देश को आजादी दिलाएंगे तो दिलाएंगे ऐसे वीरों के हम बच्चे हैं हम उनका मान बढ़ाएंगे हम जग में नाम कमाएंगे तो हम इस संसार में ऐसा काम करेंगे कि हम उनका भी मान बढ़ाएंगे और इस जग में अपना भी नाम कमाएंगे अर्थाथ हम ऐसा काम करेंगे कि यह संसार हमें भी याद रखे तो बच्चो इस पाठ के दुआरा हमने यही जाना कि इस संसार में जितने भी दून दीन हैं दुखी हैं उनके प्रती हमें हमेशा सम्वेदन सील रहना चाहिए और समय समय पर उनकी सहता भी करते रहना चाहिए ताकि वह संसार में अपना एक इस्थान पा सके तो चलिए बच्चो अब हम इस पाठ के अभ्यास देखते हैं पहला है बच्चो आपका है प्रश्न उत्तर जो आपको लिखितकारी में करने होंगे जो आपको भेजा जा चुका है उसके बाद है बच्चो भाशा की बात जिसमें है पहला है कि पंक्तियों को रेखांकित करके मिलाईए अर्था देखिये यहां कवीता की कुछ अंस इधर दिये हैं जिनको आपको मिलाना है उसके बाद है पढ़िए समझिये और लिखिये उसके पश्चात है बिलोम सब्द लिखिये और अन्त में है कि दो भिन अ आप सब अभ्यास स्वेम पूल करें इसी के साथ ही अपार समाप्त होता है